हेलो बच्चों।
हेलो बच्चों, और कैसा चल रहा है? उम्मीद है सारे अच्छे होंगे। तो बहुत ही दिनों के बाद फिर से वंस अगेन मैं कुंदन कुमार PhysicsWallah के YouTube चैनल पर Maths Abhyas लेके आया हूं। तो आज के हमारे लेक्चर्स में यानी Maths Abhyas में हम देखो क्या करेंगे, स्ट्रेट लाइन एंड सर्कल के कुछ कुछ अच्छे प्रॉब्लम्स डिस्कस करेंगे, जैसा कि सर ने बहुत ही अच्छे ढंग से आपको थ्योरी बता रखा है, उसी को कंटिन्यू करेंगे। ठीक है बच्चों, तो जैसा कि अब आपके आसपास यानी सर के ऊपर से एग्जाम का प्रेशर आ रहा होगा या बहुत सारे स्कूल में तो एग्जामिनेशन हो भी चुके होंगे, है ना, तो उनके लिए भी ये सीरीज बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आगे चल के इन ट्वेल्थ ये सब बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन या JEE MAIN में तो होंगे ही यूज। ठीक है बच्चों, तो लेट्स स्टार्ट कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। ठीक है, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री हम दो सेक्शन में करेंगे, जिसमें एक आज के लेक्चर में स्ट्रेट लाइन और सर्कल कर रहे हैं, दूसरे यानी कल के लेक्चर्स में पैराबोला, एलिप्स और हाइपर होके बोला करेंगे। ठीक है, तो आज स्ट्रेट लाइन और सर्कल के बेसिक क्वेश्चन कुछ कर लेते हैं जो आप ही के सिलेबस में है। हम इसमें वो वाला सेक्शन कम यूज करेंगे जो कि सिलेबस में नहीं है बच्चों। ठीक है, तो इसको अच्छे से गो थ्रू करते हैं। तो स्ट्रेट लाइन में देखो, स्ट्रेट लाइन स्टार्ट करने के पहले हमें ये ध्यान दिया जाता है कि फंडामेंटल ऑफ कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री क्या होता है। तो फंडामेंटल मींस स्ट्रेट लाइन के पहले पॉइंट स्टडी करते हैं, पॉइंट में डिस्टेंस फॉर्मूला के बाद सेक्शन फॉर्मूला के क्वेश्चन करते हैं, यानी friends of triangle, circum centre, ortho centre, centroid और इन सेंटर के कोऑर्डिनेट और उनकी लोकेशन के बारे में जानते हैं किसी पर्टिकुलर ट्रायंगल में। फिर उसके बाद हमें लोकस भी इसमें करना हो सकता है, फिर उसके बाद एरिया ऑफ ट्रायंगल है, स्लोप ऑफ द लाइन है, ये सारे हम फंडामेंटल्स में यूज करते हैं। इसको ही हम दिमाग में रखते हुए हम कहाँ चलते हैं, स्ट्रेट लाइन। तो देखो बच्चों, ये वाला जो क्वेश्चन है इसमें क्या है, हमने क्वेश्चन ऐसा लिया है कि यूज ऑफ अलजेब्रा भी साथ ही साथ होते रहे। ठीक है, देखो ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखो x1, x2, x3 are the roots of the equation। तो देखो किसी क्यूबिक इक्वेशन के तीन रूट्स होते हैं और वो तीनों दे रखे हैं, x1 भी, x2 भी, x3 भी, ये दे रखे हैं कि तीन रूट्स है। तो अब हमें बताना है वो सेंट्रोइड जिसके वर्टिसेज ऑफ द ट्रायंगल ये दे रखे हैं। तो ट्रायंगल के वर्टिसेज यदि दिए हुए हैं तो सेंट्रोइड का कोऑर्डिनेट सबसे आसान होता है भाई, थोड़ा सा मुश्किल इन सेंटर और ज़्यादा ही मुश्किल सरकम सेंटर ऑर्थो सेंटर के कोऑर्डिनेट होते हैं। वैसे उनके अल्टरनेटिव मेथड्स भी है फाइंड करने के, ठीक है। सेंट्रोइड तो बहुत आसान होता है, उम्मीद है सारे लोग अभी इतना बोलते बोलते फाइंड कर भी लिए होंगे। जैसे इसमें यदि कोई क्यूबिक इक्वेशन है तो इसके तीन रूट्स है ना बच्चों, तो इसके यदि तीन रूट्स है तो तीनों रूट्स के बीच में रिलेशन तो याद है ना। देखो इसके तीन रूट्स है x one, x two, x three है ना। तो क्या होता है x one plus x two plus x three minus b by a ना, sum of the roots taken one at a time, minus b by a, देखो ये थ्री पी दिया हुआ है, taken two at a time, x one x two plus x two x three plus x three x one, क्या दिया हुआ है माइनस बी बाई ए के बाद सी बाई ए आता है यानी थ्री क्यू, और x one into x two into x three है ना, x one into x two into x three क्या होता है माइनस डी बाई ए, तो ये माइनस माइनस प्लस, यहां से ये तीनों आपको पता चल गया, चल गया ना। A plus B plus C minus B by A, मतलब sum of the roots taken one at a time, taken two at a time, taken three at a time. ये आगे अब हमें निकालना है सेंट्रोइड, तो सेंट्रोइड का कोऑर्डिनेट क्या होता है x one plus x two plus x three by three comma y one का मतलब यहाँ क्या है, वाई वन का मतलब वन बाई एक्स वन है, ठीक है। तो one by x one plus one by x two plus one by x three whole divided by three, यही ना होता है कोऑर्डिनेट, ये होता है सेंट्रोइड का कोऑर्डिनेट, वही हमने डायरेक्ट लिख दिया। अब देखो सारा दिया हुआ है, एक लाइन और लिख देते हैं। ये आ गया x one plus x two plus x three by three comma LCM ले लो, सारे के सारे वही आएंगे जो हमने ऑलरेडी फाइंड कर रखे हैं, ठीक है। ये divided by three times x one x two x three, यही आएगा ना। देखो अब x one plus x two plus x three क्या दे रखा है, three p, three p by three, this is equivalent to three p by three comma ये दे रखा है three q, three q upon three into one, यही ना। देखो आंसर आ गया पी कॉमा क्यू, मतलब आंसर को, आंसर को बहुत ही आसान से पेश किया जाए उसके लिए क्वेश्चन सेट किया जाता है, ठीक है। तो क्वेश्चन कैसे भी हो आंसर बड़े सिमेट्रिकल आते हैं जो अच्छे क्वेश्चंस होते हैं। ओके बच्चों, नाउ नेक्स्ट हम आगे चलते हैं। देखो ये हो गया सेक्शन फॉर्मूला पर बेस्ड, यानी प्रॉब्लम्स ऑन स्ट्रेट लाइन में ही इसको काउंट किया जाता है बच्चों, ठीक है। फंडामेंटल ऑफ टू डी नाम का अलग से बहुत रेयर केस में टॉपिक्स आप देखोगे। सारे स्टैंडर्ड बुक्स में स्ट्रेट लाइन के ही कंसेप्ट में ये सब दिया जाता है और बहुत यूज होता है बच्चों, ठीक है। जैसे ये सेंट्रोइड पर है, अब दूसरे सेंटर पर यूज करते हैं। लाइक दूसरा क्वेश्चन देखो, Vertices of a triangle are, तीन वर्टिसेज दिए हुए हैं, तीन ही होते हैं तो तीनों दिए हुए हैं, तो उस ट्रायंगल के ऑर्थो सेंटर और सेंट्रोइड के बीच का एंगल निकालना है या डिस्टेंस निकालना है। एंगल तो निकाल नहीं सकते, दो पॉइंट के बीच कैसे एंगल निकालोगे, बाय मिस्टेक निकल गया। अब हम डिस्टेंस निकाल लेते हैं, दो पॉइंट के बीच निकाल सकते हैं। तो इसके लिए हमें कुछ कुछ पता होना चाहिए। जैसे इसमें कंसेप्ट क्या है, कंसेप्ट ये है कि यदि ट्रायंगल दिया हुआ है, रैंडमली कोई ट्रायंगल कभी नहीं देगा बच्चों, नहीं तो बहुत मुश्किल होता है, या स्ट्रेट लाइन के कंसेप्ट से आता है equation of altitudes, equation of altitude solve कर देते हैं, आ जाता है ऑर्थो सेंटर, क्योंकि ऑर्थो सेंटर एल्टीट्यूड के पॉइंट ऑफ कॉन्करेंसी होते हैं, होते हैं ना, तो इसलिए वो थोड़ा सा लेंदी होता है। क्या किया जाएगा क्वेश्चन में ना, कुछ ना कुछ ट्रायंगल को ऑब्जर्व करोगे, ध्यान से देखो ट्रायंगल को, कैसे देखो, ट्रायंगल के वर्टिसेस को गौर से देखो, गौर से देखते हो ना, जैसे इधर उधर देखते हो या फिर और कहीं, वैसे ही कंसंट्रेशन से यदि ट्रायंगल के वर्टिसेज देखोगे तो आपको एकदम अच्छा खासा ट्रायंगल मिल जाएगा, या तो इक्विलेटरल मिल जाएगा, वैसे उसके चांसेस कम होते हैं, राइट एंगल्ड मिल जाएगा, आइसोसेलेस, कुछ न कुछ तो सिमेट्रिकल डेटा ऑन ट्रायंगल्स मिल जाएगा, ठीक है। जैसे आपको बताया गया है कि कोई भी राइट एंगल्ड ट्रायंगल होता है तो किसी राइट एंगल्ड ट्रायंगल में ये जो पॉइंट जहां पर 90 डिग्री बनता है बच्चों, है ना, जहां पर, तो वो बोलते हैं ऑर्थो सेंटर। किसका सेंटर? ऑर्थो का सेंटर। ऑर्थो सेंटर ना, मतलब इसमें मेटापारा नहीं यूज करना है। और जहां पर हाइपोटेनियस का मिडिल पॉइंट होता है, है ना, उसको बोलते हैं कौन सा सेंटर बच्चों? सरकम का सेंटर। तो ये आपका कंसेप्ट है। तो अब देखो हमने राइट एंगल ट्रायंगल यूज किया है, तो क्यों यूज किया है? क्योंकि इसमें वही बन रहा होगा। देखो यदि हम इसमें ध्यान दें, है ना, यदि हम इसमें ध्यान देते हैं तो इसमें हम ध्यान दे सकते हैं, एक ट्रायंगल दे रखा है, तो एक ट्रायंगल के तीनों वर्टिसेस को हम अच्छे से लिख लेते हैं। तो तीनों वर्टिसेस को यदि अच्छे से लिखें तो two comma minus two, two comma minus two तो ये हो गया भाई, देखो टू कॉमा माइनस टू और minus two comma one, x है निगेटिव वाई है पॉजिटिव, है ना, तो एक्स निगेटिव वाई पॉजिटिव, यानी ये आ जाएगा माइनस टू कॉमा वन। और तीसरा जो दिया हुआ है बच्चों फाइव कॉमा टू, ये है फाइव ये है टू, तो ये है आपके तीनों पॉइंट, ठीक है, ये है आपके तीनों पॉइंट, हम लिख देते हैं फाइव कॉमा टू है, टू कॉमा माइनस टू है और फाइव कॉम, अच्छा ये दोबारा क्यों लिख रहे हैं भाई, तीसरा पॉइंट क्या है, माइनस टू कॉमा वन, ये है। देखो ये तीन पॉइंट दे रखे। अब हमें दूर दूर तक ही कुछ नहीं दिख रहा है, हमें एक अच्छा एंगल दिख रहा है, ये वाला है ना। देखो तो यदि हम नाम दे दिए, ए है, बी है, कहीं पर भी किसी का नाम दे सकते हैं। तो अब हमें राइट एंगल्ड है या पाइथागोरस थ्योरम कैसे भी निकाल सकते हैं। तो हमने बेसिकली ये जो कंसेप्ट लिया है, ये लिया है आपके स्लोप को दिखाने के लिए। तो स्लोप ऑफ ए बी निकाल सकते हो ना, स्लोप ऑफ ए बी क्या है यहाँ, slope of A B, slope का फॉर्मूला क्या होता है बच्चों, y two minus y one upon x two minus x one for given two points, या m is equal to tan theta, where theta is the angle of inclination of any line with positive x-axis in anti-clockwise direction। ठीक है, तो स्लोप ऑफ ए बी ले सकते हैं ना, y2 minus y1 upon x2 minus x1, तो ये आ गया आपका फोर बाय थ्री। अब स्लोप ऑफ ए सी ले लिया, स्लोप ऑफ ए सी कितना है बच्चों, देखो तो one minus of minus two divided by minus two minus two, तो ये आ गया आपका माइनस थ्री बाई फोर। तो देखो दोनों को स्लोप को एक साथ देखने से कुछ फील हो रहा है, हो रहा है। इन दोनों के स्लोप का प्रोडक्ट है परपेंडिकुलर, पर प्रोडक्ट क्या है माइनस वन, प्रोडक्ट है माइनस वन, यानी angle between A B and A C क्या हो गया 90 डिग्री ना, यानी A B is perpendicular to A C, यानी एंगल ए जो है आपका ये है 90 डिग्री, यहां पर ये 90 डिग्री आ गया। तो जहां पर 90 डिग्री बनता है बच्चों वहीं पर तो क्या होता है, ऑर्थो सेंटर होता है ना, that is ortho centre. Ortho centre क्या बन गया, ऑर्थो सेंटर इज क्या हो गया two comma minus two, two comma minus two, ये हो गया ऑर्थो सेंटर। यहां से अब दूसरा निकाल लेते हैं सेंट्रॉइड। तो देखो बच्चों याद है, है ना, सेंट्रॉइड याद है कि नहीं? सेंट्रॉइड जो होगा that is x one plus x two plus x three by three comma y one plus y two plus y three by three, यही तो होता है। तो हम यहां से सेंट्रॉइड निकाल लें, तो सेंट्रॉइड है ना x one plus x two plus x three by three comma y one plus y two plus y three by three, यही होगा ना।
होगा कि नहीं? तो यहाँ से आसान है ना, ये टू माइनस टू ये तो खत्म, तो फाइव बाई थ्री हो गया। देख लेते हैं एक बार, हाँ एकदम सही। तो ये आ गया फाइव बाई थ्री और y coordinate, y coordinate one by three. तो ये आ गया सेंट्रॉयड। अब इन दोनों के बीच डिस्टेंस निकाल लेना है, बार बार एंगल निकल रहा है मुंह से, तो इन दोनों के बीच डिस्टेंस निकाल लेंगे। तो डिस्टेंस फार्मूला आप तो यूज करने आता ही है। तो distance between orthocentre, orthocentre and centroid, ठीक है, distance between orthocentre and centroid निकाल सकते हैं ना, एकदम अच्छे से निकाल सकते हो। तो distance between orthocentre and centroid, ये तो distance formula two minus five by three है ना, two minus five by three का square plus minus two minus one by three का स्क्वायर अंडर रूट, यही ना, two minus five by three, one by three, one by nine. तो ये आ गया आपका one by nine plus minus two यानी minus seven by three, forty nine by nine. तो यहां से रूट फिफ्टी, रूट फिफ्टी क्या होता है, फाइव रूट टू ना, तो five root two by three ये आ गया। ठीक ठीक। यहां देखो एक distance between orthocentre centroid को ना, देखो ये तो आ गया। अब एक और आपको बताया गया होगा कि किसी भी ट्रायंगल में बच्चों, किसी भी ट्रायंगल में जहां पर यदि वो ट्रायंगल राइट एंगल है, तो ये तो हमें पता है कि ऑर्थो सेंटर है और सरकम सेंटर है। तो एक ये भी याद रखते हैं कि ये जो ऑर्थो सेंटर और सरकम सेंटर को मिलाने वाली जो लाइन होती है, ऑर्थो सेंटर और सरकम सेंटर को जो मिलाने वाली लाइन होती है, इसी लाइन पर सेंट्रॉयड होगा और इसको ना two is to one ratio में डिवाइड करता है, है ना। इसको two is to one, orthocentre को पी ले लेते हैं, सेंट्रॉयड को ओ ले लेते हैं, ठीक है, सॉरी सरकम सेंटर को ओ ले लिए। तो PG by GO, PG by GO ये भी आपको याद रखना है, टू इज टू वन होता है, टू इज टू वन याद रहेगा, वहां से भी निकाल सकते थे। जैसे कि ये वाला ट्रायंगल क्या है ना, राइट एंगल आ गया, तो ये तो ऑर्थो सेंटर आ गया, किसका सेंटर आ गया, अपना नहीं है, ऑर्थो का सेंटर आ गया, तो ये वाला आपका सरकम सेंटर आ जाएगा, मिडिल पॉइंट। तो यहां से ये निकाल लो और डिस्टेंस फार्मूला से ये निकाल के, ये यदि पता है तो ये निकाल लेना है, तो उसका टू बाई थ्री हो जाएगा, टू थर्ड ऑफ that हो जाएगा ना, तो वहां से भी आप निकाल सकते हो। क्लियर है बच्चों? तो ये आपका अच्छा सा एग्जाम्पल है to get friends of triangle. Friends of triangle आपको बताया गया है, क्या बताया गया है?
In centre, circum centre, ortho centre, centroid, कहीं कहीं पर 9 पॉइंट सेंटर भी पूछा जाता है। बाकी एक्स सेंटर्स तो भाई बाहर के बात है, एक्स का मतलब समझते हो ना, जो बाहर है ना, पास्ट भी बोल सकते हो या जो बाहर का बोल सकते हो, तो वो भी एक्स सेंटर्स भी पूछे जाते हैं बच्चों, ठीक है। तो इतने सेंटर्स हैं वो हमें ध्यान देना है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में भी और ट्रिगोनोमेट्री के प्रॉपर्टीज ऑफ ट्रायंगल, जिसको हम सॉल्यूशन ऑफ ट्रायंगल भी बोलते हैं, ठीक है, for JEE main advance. Clear है ना? उम्मीद है ये सारा समझ में आ गया आपको, क्लियर है ना? अब हम आगे चलते हैं। देखो अब इसमें क्या है, ये लोकस बेस्ड क्वेश्चन है। लोकस का नाम सुने हो? लोकस, लोकस का मतलब होता है बिंदु पथ, मतलब इसका हिंदी यदि हम देखें तो लोकस का मतलब देखो क्या सोचना है, बिंदु पथ है ना। बिंदु का मतलब नाम नहीं है, ये पॉइंट को हम बोल रहे हैं। बिंदु का मतलब पॉइंट है, पथ, पथ मतलब बिंदु पथ थोड़ा अजीब लगता है, चलो हम जानते होंगे अग्निपथ सुने होंगे, या हम लोग के जमाने में थोड़ी पुरानी मूवी विजय पथ था, तो विजय पथ है, अग्निपथ है, जस्ट इक्विवेलेंट टू बिंदु पथ है। बिंदु का रास्ता, बिंदु मतलब विलेन कैरेक्टर नहीं, पॉइंट। तो पॉइंट जिस रास्ते पर जाता है उस रास्ते को देखो बिंदु पथ यानी लोकस बोलते हैं। पॉइंट जिस रास्ते पर जाता है उस रास्ते को लोकस बोलते हैं। अब जैसे देखो पॉइंट है, मान लीजिए कोई पॉइंट है, देखो ये पॉइंट है, देख रहे हो, ये पॉइंट जाना शुरू किया, कहाँ चला गया, ये क्या बनाया पता ही नहीं चला। मतलब यदि पॉइंट को हम स्टूडेंट या ह्यूमन बीइंग अपने भी आते हैं उसमें, यदि हम उस कंसीडर करें और उस पर कोई कंडीशन ना लगाया जाए बच्चों, यदि उस पॉइंट पर कोई कंडीशन ना लगाया जाए, ना लगाया जाए तो उसका ऐसा पाथ यानी कैरियर बनेगा जिसका कोई नाम नहीं होगा रियल लाइफ में, उसको टपोरी भी बोल सकते हैं। इस वजह से कंडीशन लगाया जाता है किस पर, पॉइंट पर। हम स्टूडेंट की अब बात नहीं कर रहे हैं, जानते ही हो कंडीशन लगाए जाते हैं। और यहां से ये क्लियर हो गया हमें। अब जैसे पॉइंट पर कंडीशन लगाते हैं कि भाई तुमको इसी तरीके से मूव करना है कि इसका डिस्टेंस किसी फिक्स पॉइंट से, जैसे एक पॉइंट है, इसका डिस्टेंस ये वाला तो मिटा लेते हैं बिना कोई कंडीशन का ही ऐसे हो गया है ना। अब इस पर कंडीशन है कि ये ऐसे मूव करेगा कि इसका किसी दिए हुए पॉइंट से इक्वल डिस्टेंस पर है, तो क्या बन जाएगा, सर्कल बन जाएगा ना। यानी कंडीशन यानी रेस्ट्रिक्शन किसी पॉइंट पर।
कंडीशन यानी रेस्ट्रिक्शन किसी स्टूडेंट पर, कंडीशन यानी रेस्ट्रिक्शन किसी ह्यूमन हम लोग जैसे बींग्स पर, इसीलिए लगाया जाता है बच्चों कि उससे जो पाथ बनेगा, उससे जो पाथ यानी कैरियर बनेगा वो नाम देने लायक होगा। यानी जिस पर जितना ज़्यादा रेस्ट्रिक्शन या कंडीशन होता है, मैथमेटिकली वो प्रूफ हो गया, उसका उतना अच्छा कैरियर या नाम देने वाला लोकस बनेगा। No condition also termed as टपोरी, कोई कंडीशन ही नहीं लगाया गया। उस टाइम कंडीशन लगाते हैं जब शुरुआती 12-15 साल कुछ बोला ही नहीं गया है ना। शुरुआत में तो कुछ बोले नहीं, बाद में बोले कि हमें रिजल्ट चाहिए, ये कंडीशन वो कंडीशन, मोबाइल नहीं देखना है, टीवी नहीं देखना है, एंटरटेनमेंट नहीं करना है, कहाँ से काम चलेगा भाई। तो लोकस का मतलब क्या होता है बच्चों? लोकस का मतलब होता है आपका कि कंडीशन की वजह से जो रास्ता ट्रैवल हो। अब जो रास्ता है उसको लोकस बोलेंगे, लेकिन कंडीशन के बाद, यानी किसी ज्योमेट्रिकल कंडीशन के बाद। ज्योमेट्रिकल कंडीशन का मतलब समझते हो? ज्योमेट्रिकल कंडीशन का मतलब होता है, हमें वो ध्यान देना है, ज्योमेट्रिकल कंडीशन में हमें क्या ध्यान देना है कि कोई भी डिस्टेंस या कोई भी एंगल हो, कोई भी डिस्टेंस कोई भी एंगल हो, वो अप्लाई किया जाए, उसकी वजह से जो इक्वेशन आए एक्स और वाई में। तो देखो ये सब तो डेफिनेशन की बात हुई, कैसे निकाल लेते हैं, देखो कैसे निकालेंगे बच्चों, ये तो हो गया बिंदु पथ। How to find, how to find, देखो कैसे इसको निकालते हैं। तो देखो कैसे इसको निकालोगे ये हम देख लेते हैं। तो यदि इसको निकालने का तरीका देख लेते हैं कि किसी क्वेश्चन में, देखो दो तरीके से इसको निकालते हैं, वैसे और भी बहुत सारे तरीके होते हैं, कैसे निकालेंगे। तो लोकस निकालने का तरीका जो है वो ये है कि कोई ज्योमेट्रिकल कंडीशन दिया हुआ है, उस ज्योमेट्रिकल कंडीशन को अप्लाई करें। जिस पॉइंट का लोकस निकालना है उस पॉइंट को h कॉमा के मान ले। बाद में h के जगह पर देखो ज्योमेट्रिकल कंडीशन लगेगा, h और k में एक रिश्ता आएगा, कोई भी रिलेशन कोई भी रिश्ता हो सकता है, वो रिश्ता कोई भी कहला सकता है। अब फाइनली h के जगह पर x, k के जगह पर y रख देंगे तो x और y में एक इक्वेशन आएगा। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री क्या होता है? Every equation has a geometry and every geometry has an equation. हमें उसका नाम पता नहीं है तो ये अपनी पर्सनल प्रॉब्लम है। जैसा होता है ना, हम रास्ते में किसी से मिलते हैं, हमें उसका नाम नहीं याद है या नहीं पता है, तो ऐसा तो है नहीं उसका नाम ही नहीं है, है ना। तो हमें किसी ज्योमेट्री का नाम नहीं पता है तो वो अपने सिलेबस के अंतर्गत आता है भाई कि किसका पता रखे किसका ना पता रखे। लेकिन every equation has a geometry, every geometry has an equation. तो जो इक्वेशन आया एक्स और वाई में वो लोकस यानी ज्योमेट्री ही तो रिप्रेजेंट कर रहा है। नाम पता है तो लिख देंगे, नहीं तो इक्वेशन के फॉर्म में ही आंसर में लिखा हुआ रहेगा। क्लियर है बच्चों? तो ये एक निकालते हैं। दूसरा है एक तो अप्लाई ज्योमेट्रिकल कंडीशन, दूसरा है जैसे होता है ना रियल लाइफ में भी कि हमें कुछ पैरामीटर्स होते हैं, है ना, पैरामीटर्स जो ना तो वेरिएबल है और ना ही कांस्टेंट है। पैरामीटर्स को एलिमिनेट करने होते हैं। Elimination of parameter is called locus. तो यदि पैरामीटर नहीं है लेकिन हमें तो उसको हटाना है, तो हम पहले उसको बुलाएँगे, आ जाओ भाई आ जाओ, पैरामीटर को हम बुलाएँगे, उसके बाद उसका हर संभव यूज करेंगे और बाद में उसको हटा देंगे, है ना। यही तो होता है, यही तो होता है। यदि हम नहीं हटाए तो सामने वाला मुझे हटा देगा, यानी हमें हटा देगा। तो यही होता है लोकस का मतलब। लोकस का मतलब क्या होता है? एलिमिनेशन ऑफ पैरामीटर्स। है तो इट्स गुड, नहीं है तो बुला के यूज करके हटाएँगे। हटाना मेन पर्पस है, हटाना मेन पर्पस है, हटाना क्या है? मेन पर्पस, उसमें ध्यान देना। अब देखो A and B are variable points on X and Y axis, ठीक है। अब ये क्वेश्चन देख लेते हैं। Such that length of AB is equal to 4. Find the locus of the point which divides segment AB internally in the ratio of one is to two है। तो देखो इसको कैसे कर सकते हैं। हम्म, पहले कोऑर्डिनेट एक्सिस ऐसा बनाते हैं जो दिख नहीं रहा हो, है ना। तो चलो ठीक है, अब दिखने वाला बना लेते हैं कि ये एक ए बी लाइन है, है ना। ए है एक्स एक्सिस पर, बी है वाई एक्सिस पर, ये है एक्स एक्सिस, ये है वाई एक्सिस। अब हमें तो पता नहीं है, लेंथ ए बी का दे रखा है बच्चों, लेंथ ऑफ ए बी दे रखा है 4, ठीक है। वैसे तो एल भी यूज करके चल सकते हैं, लेंथ यहाँ 4 दे रखा है, बाद में भी पुट कर सकते हैं। At any instant, at any instant A का कोऑर्डिनेट ए कॉमा जीरो ले लिए और इसका जीरो कॉमा बी ले लिए, है ना। ये है 90 डिग्री यानी ओ यहाँ ले लिए। नाउ ये जब ए दे रखे हैं, है ना, लेट ए है ए कॉमा जीरो, हम ये अपना मन से मान रहे हैं बच्चों, कोई भी चीज अपना मान, मन से मानते हैं तो उसको मेंटेन करना होगा। क्या करना होगा? मेंटेन। तो यहाँ से लेंथ ऑफ ए बी यानी A square plus B square is equal to 16 दे रखा है ना, फोर स्क्वायर ना, फोर स्क्वायर क्या होगा? 16। नाउ नाउ अब हमें किस पॉइंट का लोकस बताना है? हमें उस पॉइंट का लोकस बताना है जो पॉइंट इस ए बी को, ए से शुरू हुआ है, A B is not equal to B A, ये ध्यान देना, ए बी को one is to two ratio में डिवाइड कर रहा है बच्चों। तो ए बी को डिवाइड कर रहा है ना, बी ए को तो नहीं डिवाइड कर रहा है। तो ए बी के साइड ये है इस पॉइंट का लोकस वन इज टू टू, है ना। तो ए बी के साइड 1 है, बी के साइड मतलब ए के साइड 1 है, बी के साइड 2 है। तो नाउ लेट अब P ले लिए h कॉमा के, तो यहाँ से h is equal to क्या आ जाएगा, देखो h is equal to h comma k ले लिए ना, सेक्शन फॉर्मूला आपको याद है, तो h कॉमा k लेने से one into zero plus two into a by three है ना, यानी टू ए बाई थ्री आ गया। और k is equal to, k is equal to कितना आ गया, देखो टू जीरो वन बी यानी बी बाई थ्री आया कि नहीं, यूजिंग सेक्शन फॉर्मूला, ठीक है, ये आ गया आपका सेक्शन फॉर्मूला, सेक्शन फॉर्मूले से ये आ गया। अब यहां से यदि हमने देखा सो यूजिंग वन, अब हमने वन यूज कर दिया जो माने हैं, ए के जगह पर क्या रखोगे, three h by two, three h by two का स्क्वायर प्लस ये क्या आ गया three k square is equal to sixteen ना, हुआ कि नहीं। सो यहां से रिलेशन आ गया नाइन एच स्क्वायर और यहां से कितना आ गया नाइन एच स्क्वायर है, और यहां से आ गया फोर यानी thirty six k square is equal to sixty four है ना, है कि नहीं, मतलब थ्री वाला था वही हम यहाँ पर दे दिए, ठीक है, बाकी तो सब क्लियर है। सो लोकस ऑफ लास्ट में क्या हो जाएगा एच कॉमा के, लोकस यदि h कॉमा के का निकालना है बच्चों तो h के जगह पर आपको x लेना है, k के जगह पर y लेना है। पॉइंट लेते हो x कॉमा y, शुरुआत में x और y लोगे तो वेरिएबल लगेगा, हमें शुरुआत में इसको कांस्टेंट जैसा ट्रीट करना है, इक्वेशन आता है तो वेरिएबल तो होगा ही। तो यहां से आ जाएगा nine x square plus thirty six ना, ठीक है थर्टी सिक्स आएगा, is equal to sixty four. आसान है, बहुत आसान है ना, यानी एलिमिनेशन ऑफ पैरामीटर्स। यदि पैरामीटर है बहुत अच्छी बात है, हटाना ही है, नहीं है तो इसको इंट्रोड्यूस करके यूज करके हटाना है, मेन लाइफ का ये रूल होता है, है कि नहीं। तो लोकस जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट सेगमेंट होते हैं पूरे कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन सेट होते हैं, चाहे सर्कल में या पैराबोला में, एलिप्स में, हाइपरबोला में, जनरल कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में ये बहुत यूज होता है बच्चों, ठीक है। तो इसको आपको ध्यान देना है, क्लियर है। तो ये आ गया लोकस बेस्ड इसमें क्वेश्चन, ठीक। अब देखो आगे चलते हैं, यहां तक क्लियर है ना आपको।
देखो अब एक बहुत ही आसान क्वेश्चन है इसमें, ये मिरर इमेज वाला आपको सारा ध्यान देना होगा। Image of the point P two comma three in the line mirror, है ना, जैसे कोई पॉइंट है P x कॉमा वाई ले लिए, ठीक है, इसका, इस पॉइंट का यदि मिरर इमेज बोलना है, है ना, मिरर इमेज इसका होगा, मिरर इमेज ऑफ P, ठीक है, with respect to X axis यदि बोला जाए तो एक्स एक्सिस के अबाउट, देखो उस पॉइंट का एक्स एक्सिस के अबाउट मिरर इमेज, तो एक्स तो वही रहेगा, वाई निगेटिव हो जाएगा, यानी एक्स कॉमा माइनस वाई हो जाएगा। With respect to Y axis, with respect to Y axis पूछा जाएगा तो माइनस एक्स कॉमा वाई हो जाएगा, ठीक है। With respect to y is equal to x line पूछा जाएगा तो उलट जाएगा, एक्स वाई में चला जाएगा, वाई एक्स में चला जाएगा, यानी वाई कॉमा एक्स, ठीक है। अब एक लाइन बच गया, वो नीचे लिख देते हैं जो हमें जरूरत है। तो with respect to line y is equal to minus x, तो आ जाएगा दोनों negative, minus y minus x. ये सारा का सारा हम किसका निकाल रहे हैं, ये सारा का सारा हमने निकाला है एक्स कॉमा वाई का मिरर इमेज। क्लियर है बच्चों, ये आपको डायरेक्ट याद रखना है। क्या करना है, डायरेक्ट याद रखना है। एक होता है with respect to the origin से जो लाइन, यानी क्वाड्रेंट भी बोल सकते हैं, तो वो अलग से, यानी लाइन के अबाउट मिरर इमेज हम निकाल रहे हैं। क्लियर है ना। अब देखो क्वेश्चन में तो यहां पर क्या दे रखा है, देखो तो P mirror image of P, है ना, एज पर आवर थ्योरी, इस पॉइंट का मिरर इमेज सीधे आ गया ना, P with respect to y is equal to minus x is Q, Q का मतलब दैट इज डायरेक्ट आ गया ना, Q जो अभी थ्योरी बताए हैं, इस थ्योरी से minus three comma minus two आ गया Q। अब इस Q का mirror image with respect to x axis है। नाउ मिरर इमेज, ये तो डायरेक्ट था ना, तो mirror image of Q minus three minus two with respect to कौन सा लाइन, एक्स एक्सिस, है ना, इज एक्स एक्सिस के अबाउट मिरर इमेज, तो केवल वाई कोऑर्डिनेट बदलता है ना, तो यहां से माइनस थ्री कॉमा टू, तो माइनस थ्री कॉमा टू कौन सा आया, बी। बहुत आसान है ना। तो हमें क्या ध्या-, ध्यान देना है, ये सब जो है ना कंसेप्ट, वो अच्छे से आपको याद रखना है बच्चों। कैसे याद रखना है, अच्छे से याद रखना है, ठीक है। तो ये बहुत ही अच्छे अच्छे कंसेप्ट है जो डायरेक्ट छोटे छोटे फॉर्म में क्वेश्चन दिए जाते हैं और हम उसको आसानी से सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है बच्चों। अब देखो आगे बढ़ते हैं, क्लियर है ये ना।
देखो लाइन ए बी ये दिया हुआ है, line A B passage, line A B passes through the point two comma three. एक लाइन है जो टू कॉमा थ्री से पास कर रहा है, intersects the positive x axis and y axis at A zero and zero B, यानी इंटरसेप्ट फॉर्म भी ले सकते हैं। इंटरसेप्ट फॉर्म आपको बताया गया है x by A plus y by B is equal to one, उसको टू कॉमा थ्री से पास करवा दोगे। If the area of the triangle A O B is, है ना, area of the A O B is eleven, the numerical value. तो देखो इसमें एक चीज ये है कि पॉजिटिव एक्स एक्सिस दे रखा है, है ना, पॉजिटिव एक्स एक्सिस का मतलब ए और बी दोनों पॉजिटिव है, है ना, ए और बी दोनों पॉजिटिव है इसका मतलब, ठीक है। नाउ यानी हमें ये ध्यान देना है, यदि हम इसको फिगर वाइज देखें, ये लाइन है, ठीक है, ये है आपका ए कॉमा जीरो और ये है जीरो कॉमा बी, बस सारा अपने आप क्लियर हो गया। ये है ओरिजिन। तो देखो ट्रायंगल जो बन रहा है उसका एरिया भी दे रखा है, है ना। तो as x by A plus y by B is equal to one, यही वो लाइन है ना, x by A plus y by B is equal to one, passes through, passes through, ये किससे पास कर रहा है, टू कॉमा थ्री से, टू कॉमा थ्री से पास कर रहा है, यानी यहां से हमारे पास इक्वेशन आ गया two by A plus three by B is equal to one, ठीक है। एक लाइन और लिख देते हैं, यहां से आ गया three A plus two B is equal to A B, ये आ गया two three A plus two B is equal to A B, clear है। Now given area of triangle, इस ट्रायंगल का एरिया क्या होगा, half base into height, nursery वाला ना, तो half base into height, half A B is equal to eleven, this is given. अच्छा हम यहाँ पर मॉडुलस नहीं लिए हैं बच्चों, क्यों? क्योंकि ए और बी पॉजिटिव है, ए और बी पॉजिटिव है, तो यहाँ से A B is equal to twenty two हो गया, A B is equal to क्या हो गया, ट्वेंटी टू। तो अब देखो हमें क्वेश्चन के हिसाब से देखना है भाई, दो इक्वेशन दो वेरिएबल, ऐसा नहीं बिना दिमाग लगाए हुए ए और बी निकाल लेंगे, ऐसा नहीं करेंगे, दिमाग लगाएंगे, है तो लगाएंगे भाई। देखो हमें चाहिए फोर बी स्क्वायर यानी टू बी का होल स्क्वायर, हमें चाहिए थ्री ए का होल स्क्वायर, तो यहाँ है तो वही, तो इसको स्क्वायर कर दिए, इसको क्या कर दिए, स्क्वायरिंग। यदि इसको स्क्वायर करते हैं तो यहां से क्या आ गया देखो, तो nine A square plus four B square और two into three into two B that is twelve A B, twelve A into B is equal to A B का होल स्क्वायर, यानी ए बी का होल स्क्वायर। अब ए बी तो पता है ना भाई, बस कर लेते हैं। तो nine A square plus four B square is equal to A B का whole square minus twelve A B, तो A B, A B minus twelve, यही ना। अब ए बी कितना दे रखा है, ए बी दे रखा है ट्वेंटी टू, ए बी कितना दे रखा है ट्वेंटी टू, तो यहां से आ गया आपका twenty two into ten that is two twenty. यही बताना था ना, आया कि नहीं? बहुत आसान था, चलो आ गया। तो इस तरीके से स्ट्रेट लाइन में बिना इक्वेशन को इंट्रोड्यूस करे हुए हमें सारे क्वेश्चन हम कर ले रहे हैं। इसके अलावा various form of equation of straight line पूरा थियोरेटिकल है, perpendicular distance from a point on a line पूरा थियोरेटिकल है, distance between two parallel lines, angle bisector का इक्वेशन, ये सब अच्छे ढंग से दिया हुआ है एनसीईआरटी में। एनसीईआरटी में one of the best topics में straight line and sequence and series है, वन ऑफ द, मतलब वन ऑफ द, ये तो टू ऑफ द हो गया, मतलब तीन चार टॉपिक्स जो एनसीईआरटी इलेवेंथ में बहुत अच्छे दिए हुए हैं, एकदम उसके ऊपर जेईई मेन नहीं आता, तो वो है straight line, sequence and series और एक दो टॉपिक है लाइक प्रोबेबिलिटी इलेवेंथ सिलेबस का। तो ये सब बहुत अच्छे दिए हुए हैं बच्चों, क्लियर है। तो स्ट्रेट लाइन के बाकी मिसलेनियस के यदि आप एनसीईआरटी सोल्व कर लेते हो apart from this maths Abhyas, तो आपका एकदम अच्छे ढंग से coordinate geometry eleventh straight line clear हो जाएगा for the point of JEE Main. JEE advance के लिए और अलग से प्रैक्टिस आप कर सकते हो, क्लियर है? ओके, अब देखो आगे बढ़ते हैं। तो ये हो गया आपका स्ट्रेट लाइन, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, सर्कल कर लेते हैं। सर्कल में, सर्कल में ये कुछ कुछ बेसिक ज्योमेट्री जो है, जो आपके नर्सरी मतलब क्लास नाइन टेंथ से लिए हुए हैं, तो ये आपको as it is go through करना है। इसको अच्छे से, कैसे, इसको अच्छे से गो थ्रू करो। ये सारे वो पॉइंट्स हैं जो हमने कंपाइल किए हैं, जो आगे यूज होंगे सर्कल के क्वेश्चन को सॉल्व करने में। One of the most geometrical use होने वाला जो टॉपिक्स हैं, ज्योमेट्री, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का मतलब अलजेब्रा ज्योमेट्री मिला दिया। सबसे ज्यादा ज्योमेट्री जो यूज होता है वो होता है सर्कल में, सबसे कम जो यूज होता है वो पैराबोला, एलिप्स, हाइपरबोला में। ज्योमेट्री सबसे ज्यादा सर्कल में यूज हुआ, इसीलिए ज्योमेट्री हमने ये सर्कल के लिखे हैं। सारे याद होंगे आपको, जैसे equal chord subtends equal angles at the centre and vice versa, जो लेंथ ऑफ कॉर्ड इक्वल होते हैं अलग अलग सर्कल, मतलब ये सर्कल है ना, ये कॉर्ड है, ये कॉर्ड है, यदि लेंथ इक्वल है, इन दोनों का लेंथ इक्वल है तो ये एंगल इक्वल होंगे यहाँ पर, है ना, यदि ये दोनों इक्वल है तो यही सब सारे लिखे हुए हैं। तो ये सारा यही है, वाइस वर्सा है। Equal chords of a circle are equidistant from the centre and vice versa. Angle subtended by an arc at the centre is double the angle subtended by the, तो ये आपको सारा का सारा याद रखना है, एकदम आप ही के लिए हमने कंपाइल किया है। इसको अच्छे से, जितना अच्छे से हो सके बच्चों, यदि आप इसको याद रख लेते हो तो JEE MAIN में सर्किल का एक क्वेश्चन भी नहीं छूटेगा। बाकी जो थियोरेटिकल पोर्शन है जिसमें एक सर्किल से ज़्यादा लाइक फैमिली ऑफ सर्किल होते हैं, टेंजेंट नॉर्मल होते हैं, वो एक अलग सेगमेंट है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान देना है। ये हो गया। जैसे उसके अलावा ये और चार पॉइंट है, टोटल हमने नौ पॉइंट। जैसा अब ये देखते हैं, है ना, if two chords of a circle, दो कॉर्ड हैं, इंटरसेक्ट आइदर इनसाइड और आउटसाइड, जैसे एक सर्किल लिए, ठीक है, ये है। अब इसमें दो कॉर्ड ले लिए, ये एक कॉर्ड है और ये, चाहे ये अंदर मिल रहे हो या बाहर मिल रहे हो, कैसे भी कहीं पर भी, outside the circle. The rectangle contained by the parts one chord is equal to equal in area to the rectangle contained by the parts of the other. तो इसका मतलब इससे जो रेक्टेंगल बनेगा, है ना, और उससे जो रेक्टेंगल बनेगा उनका एरिया सेम होगा। तो इसका मतलब देखो ये क्या है, ये है, हम P यहां ले लेते हैं, ठीक है, तो A B है, C D है, तो वहां यही दिया हुआ है। देखो तो ये A P into P B, A P into P B is equal to C P into C D, ये बस याद रखना है, ये वाला कंडीशन आपको याद रखना है, ठीक है। तो उसके लिए ये सब बड़ा ज्यादा यूज होता है, है ना। जैसे greater of the two chords in length, हम लेंथ की बात कर रहे हैं, greater of the two chords in a circle is nearer to the centre than lesser, मतलब जिसका ज्यादा लेंथ है, जो सेंटर के नजदीक जा रहा है, उसका लेंथ इंक्रीज होते जा रहा है। यही होता है ना, लॉन्गेस्ट कॉर्ड का ही तो डेफिनेशन डायमीटर होता है इन केस ऑफ सर्कल होता है ना, तो वो लॉन्गेस्ट है, सेंटर के जितना नजदीक है उसका लेंथ उतना ज्यादा है, वही ये हिंदी में लिखा हुआ है, ठीक है, ये सारा वही है, याद रहेगा। The length of tangents, the length of tangents at the extremities of a chord are of a circle are equal, मतलब किसी बाहर पॉइंट से दो टेंजेंट्स डाले जा रहे हैं ना, डाले जाते हैं कि नहीं, तो दोनों का लेंथ इक्वल होता है। वो अलग बात है, हम JEE MAIN के लिए जब टेंजेंट नॉर्मल करते हैं तो in case of circle root S one होता है। रूट एस वन का मतलब वैल्यू रूट का और value of circle at X one Y one. Clear है बच्चों, ये आपको ध्यान देना है। तो ये सर्किल की ज्योमेट्री के बाद आपको इतना यदि सर्किल की ज्योमेट्री याद रहती, इसको अच्छे से गो थ्रू करो, है ना। एक एक पॉइंट हम डील नहीं कर रहे हैं क्योंकि ये नर्सरी यानी नाइन टेंथ की ज्योमेट्री है बच्चों, ठीक है, तो इसको आप खुद से करो, इस पर बेस्ड एक दो क्वेश्चन हम और कर लेते हैं। ठीक है, याद रहेगा। सर्किल का एक ही रूल है, देखो सर्किल का एक ही रूल है, to get equation of circle हमें चाहिए सेंटर और रेडियस, सेंटर और रेडियस। यदि सेंटर रेडियस दे दिया है तो equation of circle in central form x minus alpha का whole square plus y minus beta का whole square is equal to R square. Clear है, ये होता है। यदि नहीं दिया हुआ है तो कुछ और दिया रहेगा भाई, या तो कोई चीज डायरेक्ट दे दिया जाता है, अदरवाइज इनडायरेक्ट वे में दिया तो जाता ही है। नहीं दिया हुआ है तो how we can find the required equation of find another thing, कैसे निकाल सकते हैं, कुछ न कुछ तो दिया जाएगा। जैसे ये है, find the equation of the circle, equation of circle निकालना है जहां की सेंटर ये पॉइंट दे रखा है, देखो सेंटर दे रखा है और लाइन इसको टच कर रहा है, लाइन मतलब इस ये सर्कल जो है इस लाइन को टच कर रहा है, इसका मतलब क्या हो जाएगा, रेडियस आ जाएगा। सेंटर से परपेंडिकुलर डिस्टेंस यदि हमने लिया तो क्या आ जाएगा, जैसे ये हमने सर्कल ले लिया, ठीक है। अब एक लाइन ले लेते हैं, ठीक है, एक लाइन जो है वो इसको क्या कर रहा है, टच कर रहा है, ठीक है, ये लाइन का इक्वेशन दे रखा है। तो अब जब हम ये लिए हुए हैं तो बच्चों देखो अब यहाँ पर तो सीधे आ जाएगा ना आंसर। कोई भी सर्किल लिए, देखो सर्किल का सेंटर दे रखा है, सेंटर क्या दे रखा है यहाँ पर, सेंटर है फोर कॉमा थ्री। सर्किल में सबसे ज्यादा यही याद रखना है, कोई भी सर्किल किसी लाइन को टच करता है, मतलब करता क्या है, अब बोलेगा टच करता है, नहीं नहीं नहीं, सेंटर से परपेंडिकुलर डिस्टेंस रेडियस के इक्वल होता है, ये लगाना है भाई। वो तो इंग्लिश है ना कि कोई सर्कल लाइन को टच कर रहा है, उसका मैथ्स क्या है, है ना, उसका मैथमेटिक्स क्या है। तो उसका मैथमेटिक्स जो होता है वो आपको ध्यान देना है कि ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस रेडियस के इक्वल होगा, बस यही याद रखना है, ठीक है। तो फोर कॉमा थ्री से इस लाइन के डिस्टेंस निकाल लो, है ना। तो ये लाइन का equation five x minus twelve y minus ten is equal to zero दे रखा है, दे रखा है ना, बस यही निकाल लेना। तो यहां से परपेंडिकुलर डिस्टेंस हम निकाल लिए, हियर रेडियस, रेडियस का मतलब आर का मतलब perpendicular distance from four comma three to five x minus twelve y minus ten is equal to zero, यही है ना। तो बस यही निकाल लेना है। तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस तो निकालने आता है ना, स्ट्रेट लाइन में कर चुके हो अभी, भले हम उसका क्वेश्चन नहीं किए थे लेकिन आपको फॉर्मूला तो याद है, है ना। तो फोर कॉमा थ्री यानी ये क्या आ जाएगा, five into four minus twelve into three minus ten upon root over a square plus b square, है ना, यही ना।
और मॉडुलस क्यों लगा लेंगे? फॉर्मेलिटी के लिए, क्योंकि ये डिस्टेंस है। ट्वेंटी माइनस, देखो ये ट्वेंटी माइनस टेन आ गया ten, ten minus thirty six minus twenty six यानी ट्वेंटी सिक्स आ गया, और ये आ गया थर्टीन यानी ये आ गया टू आ गया ना, रेडियस अच्छा आ गया, इसका मतलब कैलकुलेशन सही चल रहा है। तो required equation of circle, required equation of circle क्या हो जाएगा बच्चों? Required equation of circle is x minus four का whole square plus y minus three का whole square is equal to two का स्क्वायर, याद रहेगा। अब इसको अच्छे से लिख लो, अच्छे से लिखने का मतलब x square plus y square minus eight x minus six y, ये कितना सिक्सटीन नाइन ट्वेंटी फाइव और माइनस फोर प्लस ट्वेंटी वन, यही ना। तो ये आ गया रिक्वायर्ड इक्वेशन ऑफ सर्कल। बहुत आसान है ना, सेंटर दे रखा है, रेडियस की तो जरूरत थी, और यदि सेंटर और रेडियस दिया हुआ है तो हम सर्कल को क्यों देखते हैं बच्चों? हम सर्कल को इसीलिए देखते हैं कि हम उसको देखते ही देखते सेंटर और रेडियस निकाल ले। भाई हम इस एज में सर्कल में तो इंटरेस्ट नहीं रखेंगे, हमें सर्कल को देखना है तो सेंटर और रेडियस के लिए देखना है, है ना। मतलब हर एक का एक पर्पस होता है ना भाई, सेंटर और रेडियस, है ना, हर एक चीज को देखने का एक पर्पस है। जैसे यदि हम टीचर्स को देख रहे हैं तो कुछ एकेडमिकली उसके नॉलेज कंसेप्ट को सीखने के लिए देख रहे हैं, अदरवाइज तो we can look over dancer, singer, acting, ये सब भी तो हम देख ही सकते हैं ना भाई, वो तो अलग ही चैनल है, वो तो अलग ही कंटेंट है, तो उसको भी देख सकते हैं, ठीक है। सेंटर, इसका सेंटर क्या है? Minus G minus F. Radius क्या है? Radius is equal to root over G square plus F square minus C, है ना, ये ले लिए, ठीक है। यहाँ पर हमने तीन बार इक्वल टू का साइन लिया है, बेसिकली दो बार ही लेना रहता है, है ना, सेंटर में तीन बार, क्योंकि वो इक्विवेलेंट होता है बच्चों। सेंटर एक पॉइंट है जो कि दिया हुआ रहेगा इक्विवेलेंट फॉर्म में, और रेडियस एक लाइन है, तो ये निकाल लेंगे। तो ये आपका सर्कल का बहुत ही अच्छा क्वेश्चन जिसमें सेंटर और रेडियस के बेस पर ही पूरा हो गया। क्लियर है? अब एक और क्वेश्चन कर लेते हैं। देखो ये वाला क्वेश्चन, इसमें क्या है, triangle A B C is right angle at A, पूरा ज्योमेट्री यूज कर रहे हैं, right angle at A, the circle with centre A, है ना, सर्कल है जिसका सेंटर ए है, तो फिर से हम सर्कल एक ले लिए भाई, सर्कल फिर से ले लेते हैं, ठीक है, अच्छा वाला सर्कल लेते हैं, अच्छा वाला मतलब एकदम जो गोल हो। ये देखो ये है सर्कल, है ना, थोड़ा छोटा ही ले लेते हैं। अब देखो एक इसमें क्या लेना है क्वेश्चन में, दूसरा क्या दिया हुआ है, सेंटर ए है, रेडियस ए बी है, है ना। तो रेडियस ए बी है तो हम ले लेते हैं इस तरीके से, ये है। अब देखो ए तो सेंटर है बच्चों, ए है सेंटर, ठीक, और रेडियस ए बी यहां चलो ले लेते हैं, ये है बी, तो इसका मतलब सी यहां होगा कहीं। ये देखो ये हम ले लिए सी, दिस इज सी, ठीक है। तो ए बी सी ये ट्रायंगल है और राइट एंगल्ड ट्रायंगल है, राइट एंगल एट ए है, ये भी दिया हुआ है, ठीक है, क्लियर है। अब ये जो सर्किल है ए बी मतलब बी सी और ए सी को इंटरनली, बी सी को कहां पर कट करता है, डी पर, और ए सी को ई पर कट करता है, ये भी दे रखा है। देखो कितना चीज दे रखा है, बी डी का लेंथ दे रखा है, तो B D is equal to twenty और डी सी दे रखा है सिक्सटीन, यानी यहां से बी सी आ गया ना, बी सी का मतलब लेंथ ऑफ साइड की बात कर रहे हैं, कुछ और नहीं सोचना है। तो ये आ गया आपका थर्टी सिक्स आया ना, बी सी आ गया थर्टी सिक्स। नाउ अब देखो यहां पर क्या हो जाएगा, अब देखो यहां पर क्या हो जाएगा वो ध्यान देना है। तो देखो यहां के लिए अभी हमने बोला था ना दो कॉर्ड होते हैं, दो कॉर्ड चाहे अंदर मिलते हैं या बाहर मिलते हैं, P A into P B is equal to P C into P D, याद है ना, वही एक तो लगा लेना है। अब देखो पूछा क्या जा रहा है, length of A C, length of A C ये वाला पूछा जा रहा है, ठीक है। तो लेट, लेट ए सी को हम ले लिए एक्स, जो निकालना है ना बच्चों उसी पर हमें ध्यान देना है, जो निकालना है उसी पर हमें ध्यान देना है। तो A C is equal to X ले लिया। नाउ अब देखो एक तो ट्रायंगल ए बी सी में क्या दिया हुआ है, ट्रायंगल ए बी सी तो राइट एंगल है, in triangle A B C, triangle A B C में पाइथागोरस थ्योरम लगा देते हैं, है ना। B C square is equal to A B square plus A C square, यही है ना। नाउ बी सी तो पता है, देखो छत्तीस, A B square, A B square कितना है, ए बी स्क्वायर बताओ ना क्या है, ए बी स्क्वायर, ए बी तो रेडियस आर ले लेते हैं, ए बी रेडियस आर ले लिए है ना, तो ये हो गया आर स्क्वायर और ए सी एक्स यानी X square plus R square is equal to thirty six का स्क्वायर हो गया ना, क्लियर है। यहां से ये फर्स्ट इक्वेशन ले लिया। अब देखो ये तो पाइथागोरस थ्योरम एकदम क्लियर है, पहले से भी हमें आता था, बहुत जब छोटे साइज के थे तब भी हमें ये आता था। अभी अभी हमें ज्योमेट्री को याद दिलाया गया, उसमें हमसे ये बोला गया कि सी से दो कॉर्ड लिए गए हैं, बेसिकली सेकेंट लिए गए हैं, तो यहां से फ्रॉम ऑल्सो, ऑल्सो सी से लिए गए हैं ना भाई, तो सी से C D into C B, C D into C B is equal to C E into C E, और एक हम आगे इसको बढ़ा देते हैं, देखो ये है, ये ई डैश ले लेते हैं। ई डैश क्यों लिए हैं? क्योंकि देखो किसी भी कॉर्ड को लेना है, कॉर्ड भले वो डायमीटर हो सकता है, तो सी ए मतलब C E into C E dash यही है ना, तो अब यही ले लेना है। तो अब सी डी, सी डी क्या दिया हुआ है बच्चों, देखो सी डी दे रखा है 16 और ये है 36 is equal to C E. देखो ये है पूरा, यहां से यहां तक हमने एक्स लिया है, यहां से यहां तक एक्स लिया है और ये है आर, है ना, तो ये तो एक्स माइनस आर हो गया और सिमिलरली वो एक्स प्लस आर हो गया, यानी यहां से हमारे पास दूसरा equation x square minus r square is equal to thirty six into sixteen आ गया, है ना, सेकंड इक्वेशन आया कि नहीं, तो ये आ गया सेकंड इक्वेशन। अब हमसे पूछा क्या जा रहा है, हम तो उसी को एक्स माने हैं जो हमसे पूछा जा रहा है, तो इन दोनों को क्या किया जाए, इन दोनों को देख के इन दोनों के साथ हम क्या करें कि हमें एक्स आ जाए, आर ना आए, आर तो वैसे भी नहीं निकालना है, तो दोनों को ऐड किया गया। तो यदि हम ऐड करते हैं, एडिंग, है ना, दोनों को ऐड किया गया तो क्या आ गया, two x square is equal to thirty six, thirty six तो कॉमन है, और यहाँ आ गया थर्टी सिक्स प्लस सिक्सटीन यानी थर्टी सिक्स इंटू फिफ्टी टू ना, अब टू से काट दिया गया तो x square is equal to thirty six into twenty six, तो एक्स इज इक्वल टू आ गया ना six root twenty six. Plus minus में तो नहीं लेंगे ना, एक्स किसको लिए हैं, एक्स किसको लिए हैं बच्चों, एक्स तो लेंथ ऑफ एसी, तो एसी जो है निगेटिव में तो नहीं हो सकता, इसका मतलब एकदम बेसिक ज्योमेट्री से ना हमने ज्यादा इसके जो आपके एनसीईआरटी में है उससे ऊपर हम गए ही नहीं। वैसे हमें जाना था लेकिन वो पूरी थ्योरी अलग होती है, जैसा कि सर ने आपको अभी केवल बेसिक्स बताया है ओनली फॉर 11th syllabus. आगे और होगा, जेईई मेन का होगा, जेईई एडवांस लेवल का होगा, तो उसके Maths Abhyas में हम वो भी करेंगे। तो यहाँ तक हमने स्ट्रेट लाइन और सर्किल के जो बहुत ही अच्छे क्वेश्चन थे चले गए वो हमने कर लिया। तो अब वो टाइम आ चुका है जिसमें आपसे एक बड़े साइज का बिग थैंक यू बोलने का टाइम आ गया है, ठीक है। तो हम ऐसे ही कल के एक लेक्चर्स में पैराबोला, एलिप्स, यानी क्या बोला, पैराबोला, एलिप्स और क्या होके बोला, हाइपरबोला के कुछ अच्छे क्वेश्चन, चूंकि उसमें एनसीईआरटी में भी ये मिसलेनियस में अच्छे क्वेश्चंस दिए हुए हैं, तो उस रेंज के क्वेश्चन हम करेंगे, ठीक है बच्चों। तो हम यहीं पर आज के लिए स्टॉप करते हैं। आप अच्छे से स्टडी करें और कल के हमारे इस लेक्चर्स को फिर से दोबारा नए लेक्चर्स को ध्यान से देखें। ओके बच्चों, तब तक के लिए bye bye, okay, thank you.
पढ़ाई करते रहें। All the very best.